नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज है 23 नवंबर 2023 और आज दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का सेकंड शिफ्ट का पेपर आपका हो चुका है। आज इस वीडियो में आज के सेकंड शिफ्ट में पूछे गए सभी प्रश्न उत्तर को देखेंगे। तो जो साथी लोग आज सेकंड शिफ्ट में पेपर देकर आए हैं वो तो सभी क्वेश्चन अपना मिला लीजिए कि आपने जो आंसर सेंटर में किया वो सही है या गलत है। और जिनका पेपर अभी आने वाले दिनों में है साथियों, वो तो शुरू से अंत तक देखना, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। आज भी मैं आपको इस सेकंड शिफ्ट में आज जो पेपर हुआ है उसमें आपको दिखाऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। तो चलिए फिर देखते हैं आज सेकंड शिफ्ट में पूछे गए प्रश्न। तो सभी साथियों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और क्लास को अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। आप में से अगर कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, इससे आपको सारे क्लास का नोटिफिकेशन आएगा। चलिए फिर देखते हैं क्वेश्चन साथियों। चलिए सेकंड शिफ्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय एकता दिवस जो है ये 31 अक्टूबर को मनाया जाता है साथियों। सरदार वल्लभ भाई पटेल के याद में 31 अक्टूबर को एकता दिवस मनाया जाता है, तो इसका 31 अक्टूबर करेक्ट हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम वृद्धि किस राज्य में हुई थी? तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम वृद्धि दर वाला राज्य कौन सा था? तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता साथियों नागालैंड। नागालैंड के बाद फिर था आपका केरल, ठीक है। तो नागालैंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन ऐसा था, इस क्वेश्चन का लैंग्वेज सही से नहीं मिल पाया है, लेकिन क्वेश्चन आपका यही था कि 2022 की जनगणना के अनुसार विश्व का आठवां सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो देखिए विश्व का आठवां सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश या भारत का पड़ोसी देश पूछा होगा तो करेक्ट हो जाता आपका बांग्लादेश। आगे एक क्वेश्चन था, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, कान्हा नेशनल पार्क जो है ये कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाता मध्य प्रदेश में, एमपी में कान्हा नेशनल पार्क आपका स्थित है। आगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, तलैया बांध है ना, तलैया बांध ये किस नदी पर बनाया गया है? तो देखिए तलैया बांध जो है साथियों ये झारखंड में स्थित है। देखिए, और ये किस नदी पर बनाया गया है? तो बराकर नदी पर, जो कि दामोदर नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है, ठीक है। बराकर नदी पर वैसे मैथन बांध, बेल पहाड़ी और तेलैया बांध बनाए गए हैं, लेकिन आपसे तेलैया पूछा होगा तो बराकर हो जाता आपका, ठीक है। आगे देखिए एक क्वेश्चन था, आयुष्मान कार्ड योजना का संबंध किससे है? तो साथियों ध्यान से देखिए, आयुष्मान कार्ड योजना इसका संबंध है स्वास्थ्य से, है ना। भारत सरकार की एक स्वास्थ्य योजना है ना ये, तो स्वास्थ्य करेक्ट आंसर आपका हो जाता। आगे देखिए क्वेश्चन था, फहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? देखो ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है, कल ही तो पूछा था ना, कल ही पूछा था, आज फिर से पूछा है। तो फहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य आपके ऑप्शन में दिया होगा। ये एक चीनी यात्री थे फहियान, जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय या विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आए थे।
एक क्वेश्चन था, पाकिस्तान का नाम किसने रखा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा था ये, और सिंपल क्वेश्चन था, आप लोगों ने आसानी से किया होगा। पाकिस्तान का नामकरण किसने किया था? तो देखिए पाकिस्तान का नाम किसने रखा था, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाता चौधरी रहमत अली ने। तो चौधरी रहमत अली यहाँ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता। साथियों वीडियो को आप लोग सभी साथी लाइक जरूर कर देना। आगे देखिए क्वेश्चन था, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य वंश का अगला शासक कौन बना था? तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य वंश का अगला शासक कौन बना था? तो यहाँ आपका करेक्ट हो जाता उनके पुत्र बिंदुसार। तो बिंदुसार यहाँ आपको करेक्ट करना था साथियों। आगे देखिए एक क्वेश्चन था, इनमें से कौन सा एक राष्ट्रीय पर्व नहीं है? ठीक है, चार ऑप्शन थे, उसमें से एक ऑप्शन आपका दीपावली भी दिया हुआ था, तो दीपावली करेक्ट आंसर हो जाता साथियों। क्योंकि देखिए दीपावली जो है ये राष्ट्रीय त्योहार में नहीं आता है, राष्ट्रीय पर्व की सूची में नहीं आता है, तो दीपावली इस क्वेश्चन के लिए आपका करेक्ट आंसर हो जाता। एक चीज और साथियों, डेली रात में आपको एक वीडियो मिलता है जिसमें एक, दो और तीन डेली के तीनों शिफ्टों के क्वेश्चन आंसर एक ही वीडियो में करवा देते हैं सुपर फास्ट तरीके से, तो उस क्लास को आप लोग डेली, डेली जो है जरूर देखा करिए। आगे देखिए, आगे आपसे एक क्वेश्चन ऐसा पूछा था कि अतरंगी रे जो मूवी है साथियों, जिसमें धनुष और रजनीकांत जी के दामाद है धनुष, साउथ एक्टर है वो, अक्षय कुमार, सारा अली खान, इन सभी ने अभिनय किया है। ठीक है, तो वो जो मूवी है साथियों, मूवी के लिए सबसे बेस्ट कोरियोग्राफर का अवार्ड किसे मिला था, यह आपसे पूछा था। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाता विजय गांगुली ने। विजय गांगुली इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका हो जाता। ठीक है, विजय गांगुली आपके ऑप्शन में रहा होगा, विजय गांगुली, प्रभुदेवा ऐसे ऑप्शन दिए होंगे, लेकिन विजय गांगुली आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। आगे एक क्वेश्चन था, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? कंप्यूटर के पर्सन से ये क्वेश्चन था आपका। तो यूआरएल का फुल फॉर्म पूछा था, तो सिंपल क्वेश्चन था, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। आगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? तो साथियों देखिए, गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? तो नागभट्ट प्रथम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता साथियों नागभट्ट प्रथम, जिन्होंने गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की थी। एक क्वेश्चन ऐसा पूछा था कि 1540 में किन दो शासकों के बीच युद्ध हुआ था, है ना। क्वेश्चन ऐसा था कि 1540 में इनमें से किन दो शासकों के बीच में युद्ध हुआ था, या फिर ऐसा पूछा था कि बिलग्राम का युद्ध 1540 में किन दो शासकों के बीच हुआ था। तो देखिए 1540 में साथियों बिलग्राम का युद्ध हुआ था और ये मुगल शासक हुमायूं और सूरी साम्राज्य के जो संस्थापक थे शेर शाह सूरी, इन दोनों के बीच लड़ा गया था। तो हुमायूं और शेर शाह सूरी जो ऑप्शन था आपका वो करेक्ट आंसर हो जाता। ठीक है, आगे देखिए, आगे एक क्वेश्चन ऐसा था कि उस्ताद अमजद अली खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? चार ऑप्शन थे, एक ऑप्शन आपका सरोद था जो कि करेक्ट आंसर हो जाता साथियों। ठीक है, उस्ताद अमजद अली खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता साथियों सरोद से। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन था, सतत विकास का लक्ष्य किस पंचवर्षीय योजना से संबंधित है? ठीक है, तो सतत विकास का लक्ष्य जो है साथियों, जो अंतिम भारत की जो अंतिम पंचवर्षीय योजना थी, बारहवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है, इसी से संबंधित है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल तो आप सभी को पता होगा कि 2012 से 2017 तक था, ठीक है, और इसी का लक्ष्य था ये सतत विकास। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता बारहवीं पंचवर्षीय योजना। आगे एक क्वेश्चन, दलाई लामा की आत्मकथा कौन सी है ये पूछा था। तो देखिए दलाई लामा की जो आत्मकथा है साथियों वो है फ्रीडम इन एक्साइल। तो फ्रीडम इन एक्साइल अगर आपके ऑप्शन में रहा था तो ये बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाता, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन था कि महापरिनिर्वाण का संबंध किससे है। क्वेश्चन ऐसा ही कुछ था, ये लैंग्वेज सही से नहीं मिल पाया। तो देखिए महापरिनिर्वाण का संबंध जो है वो गौतम बुद्ध की मृत्यु से है। देखिए चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में जो गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी, ठीक है, उसी को महापरिनिर्वाण कहा जाता है, उसी घटना को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता गौतम बुद्ध की मृत्यु से। एक चीज साथियों, अगर आप लोग आज सेकंड Shift में पेपर देकर आए हैं, कोई भी क्वेश्चन अगर आपको याद है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, क्योंकि वो क्वेश्चन जो है मैं आपको उसका आंसर आपको जो लास्ट में वीडियो आएगी तीनों शिफ्ट का उसमें ऐड करके आपको बता दूंगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन ये था कि इनमें से कौन सा एक सरकारिया घाटा नहीं है। अब साथियों ये क्वेश्चन मुझे ऑप्शन नहीं मिल पाया है और बिना ऑप्शन का ये क्वेश्चन नहीं बन सकता है, ये बाय ऑप्शन करने वाला क्वेश्चन था, तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नहीं मिल पाया है। अगर आप में से किसी को ये क्वेश्चन, इसका ऑप्शन याद है तो कमेंट कर देना, मैं कमेंट में ही आपको आंसर जो है रिप्लाई कर दूंगा। देखिए क्वेश्चन ये था कि एलपीजी किन गैसों के मिश्रण से बनता है। तो एलपीजी जो होता है साथियों ब्यूटेन और प्रोपेन से मिलकर, ब्यूटेन और प्रोपेन इसका मुख्य मिश्रण होता है, मीथेन भी होता है, लेकिन मुख्य मिश्रण जो है वो ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। एलपीजी का लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जिसका प्रयोग हम लोग घरों में करते हैं खाना पकाने के लिए, है ना। आगे देखिए क्वेश्चन ऐसा पूछा था कि शतरंज, शतरंज ओलंपियाड जो कि 2022 में हुआ था, ठीक है, सत्रह, शतरंज ओलंपियाड जो 2022 में चेन्नई में हुआ था, इसका शुभारंभ किसने किया था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, साथ ही साथ विश्वनाथन आनंद थे और साथ ही साथ तमिलनाडु के मुख्यमंत्री भी थे। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ हो जाता प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, ठीक है। और वैसे तीनों ने ही मिलकर किया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, उसके बाद जो है मसाल, मसाल की बात करें अगर तो मसाल तीनों ने, विश्वनाथन आनंद और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, ठीक है। तो शुभारंभ पूछा है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपका यहाँ करेक्ट आंसर हो जाता साथियों। आगे देखिए क्वेश्चन था बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा इनमें से क्या लागू किया गया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता मौलिक कर्तव्य को लागू किया गया था ना, अनुच्छेद इक्यावन का ए को जोड़ा गया था साथियों।
बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम से शायद दो क्वेश्चन था, ठीक है। तो 1976 में हुआ था ये, इसमें मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। किस एक्ट को जोड़ा गया था? तो अनुच्छेद इक्यावन का ए को जोड़ा गया था, ठीक है। और इस समय 10 मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था जो कि रूस के संविधान से लिया गया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे एक क्वेश्चन इस प्रकार से था कि राज्य मंत्री कैबिनेट के बैठकों में किस प्रकार भाग लेते हैं। ये साथियों जो है ना स्टेटमेंट टाइप में ऑप्शन दिया हुआ था कि ले सकता है नहीं ले सकता है। तो आपको बता दें, देखिए कैबिनेट की बैठकों में राज्य मंत्री तब तक शामिल नहीं होते हैं जब तक उनके मंत्रालयों या विभागों से संबंधित किसी बात पर कैबिनेट द्वारा विचार नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से कोई आपको ऑप्शन दिया हुआ होगा जो कि करेक्ट आंसर हो जाता साथियों। देखिए आगे आपसे क्वेश्चन पूछा था दलाई लामा, ये तो मैंने बताया कि दलाई लामा के द्वारा जो है लिखी गई उपन्यास कौन सी है, ठीक है। या पहली उपन्यास अगर पूछा था तो ये आप कमेंट बॉक्स में बताना कि दलाई लामा का क्या पूछा था। देखिए पहले शिफ्ट में कुछ क्वेश्चन छूट गए थे, पहले शिफ्ट का जो एनालिसिस करवा रहे थे उस समय तो कुछ क्वेश्चन और मिला था तो मैंने ऐड कर दिया है। देखो जैसे कि एक क्वेश्चन था मुद्रा योजना में कितने तक का लोन दिया जाता है। तो देखिए ये प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है इसमें साथियों अधिकतम 10 लाख रुपए तक का लोन राशि प्रदान किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता 10 लाख रुपए, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन था कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने जिले हैं। मैंने वहां पर फर्स्ट शिफ्ट में आपको बता दिया था 2021 के अनुसार, लेकिन नहीं, आपसे पूछा था 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने जिले हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाता 640 जिले हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था संगीत नाटक एकेडमी किस विभाग के अंतर्गत आता है। देखिएगा ध्यान से, तो देखिए संगीत नाटक एकेडमी जो है ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता साथियों संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता साथियों संस्कृति मंत्रालय। आगे देखिए एक क्वेश्चन था जतिन गोस्वामी का संबंध किस नृत्य से है। तो देखिए ये जो जतिन गोस्वामी है इनका संबंध है सत्रिया नृत्य से। साथियों सत्रिया जो कि असम राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, असम का शास्त्रीय नृत्य है ना सत्रिया, इसी से संबंधित है ये जतिन गोस्वामी, ठीक है, जतिन गोस्वामी। तो फर्स्ट शिफ्ट के ये क्वेश्चन छूट गए थे जो फर्स्ट शिफ्ट का वीडियो मैंने प्रोवाइड कराया था उसमें, तो इसको देख लेना आप लोग। और रात में आपको तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। यहाँ मैथ और रीजनिंग की थोड़ा बात कर लेते हैं, तो मैथ और रीजनिंग बिल्कुल हलवा है, 35 प्लस स्कोर आसानी से कर सकते हैं। और कंप्यूटर में आपको एम एस एक्सेल और एम एस वर्ड पढ़ के जाना है ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन आपको वहीं से पूछा जा रहा है। एक क्वेश्चन ईमेल से भी आपको रेगुलरली पूछ रहा है, तो एम एस वर्ड और एक्सेल का 365 प्रोसेसर आपको पढ़ के जाना है साथियों। और मैथ और रीजनिंग बिल्कुल ही हलवा है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन याद है तो वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कर देना, इस वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करना। आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, क्योंकि अभी एसएससी जीडी आने वाला है। एसएससी जीडी का बिल्कुल बहुत ही मज़ेदार क्लास आपको करवाएंगे ताकि आप अपनी एक सीट पक्की कर सको। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें और अपने सभी दोस्तों तक भी वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा साथियों, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद सभी को, वंदे मातरम।